नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार, मैं हूं हर्ष शर्मा। मुक्का प्रोटीन के शेयर दोनों एक्सचेंज यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी कि बीएसई पर लिस्ट हो गए हैं। इशू प्राइस के मुकाबले इस कंपनी के शेयर प्रीमियम भाव पर लिस्ट हुए हैं। ऐसे में एक ही दिन में निवेशक माला माल हो गए हैं। जिन्हें इस IPO का अलॉटमेंट मिला था, बहुत ही शानदार रिटर्न उनको मिला है और जाहिर सी बात है, खुशी की बात है, उनको बहुत बहुत मुबारकबाद। अब ऐसे में यहाँ पे तीन जरूरी सवाल हैं। पहला, स्टॉक में करना क्या है? मुक्का प्रोटीन के शेयर को बेचकर प्रॉफिट बुकिंग करनी है या फिर नहीं करनी है? दूसरा सवाल, क्या स्टॉक में बने रहना चाहिए? क्या स्टॉक में वो दम है कि जो लिस्टिंग लेवल से भी इसको आगे ले जा सकता है, यानी कि जो मुनाफा हुआ है वो तो सिर्फ एक ट्रेलर है। और तीसरा जरूरी सवाल, क्या नए निवेशक इस स्टॉक में मौजूदा लेवल में एंट्री ले सकते हैं, जो कि IPO में जिनका नंबर नहीं आया, कि अभी मौजूदा लेवल में इसमें एंट्री ली जा सकती है? तो तमाम सवालों के जवाब हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल बिजनेस टुडे बाजार को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। मुक्का प्रोटीन IPO के लिए इशू प्राइस अट्ठाईस रुपये प्रति शेयर तय किया गया था। अट्ठाईस रुपये प्रति शेयर के इशू प्राइस के मुकाबले ये स्टॉक करीब एनएसई पर चालीस रुपये प्रति शेयर पर लिस्ट हुआ है। वहीं बीएसई पर ये शेयर चवालीस रुपये प्रति शेयर के भाव पर लिस्ट हुआ है। इस तरह से लिस्टिंग के दिन निवेशकों को इस लिस्टिंग से करीब करीब सत्तावन प्रतिशत का फायदा मिला है। हम आगे बढ़ें, पहले इस बारे में आपको कुछ ज़रूरी जानकारी देते हैं, क्योंकि ये ज़रूरी जानकारी जानने के बाद ही आप समझ पाएंगे कि क्या इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में बनाए रखना है या फिर बेच देना है और आगे के हिसाब से कि नए निवेशकों को क्या करना है। तो इसके लिए एक बार पहले कंपनी के बारे में समझ लेते हैं। बैंगलोर बेस्ड कंपनी मुक्का प्रोटीन भारत में फिश प्रोटीन इंडस्ट्री की लीडिंग कंपनियों में से एक है। कंपनी fish meal, fish oil और फिश सॉल्यूबल पेस्ट बनाती है, जो एक्वा फीड यानी कि मछली झींगा के लिए और साथ ही पोल्ट्री फीड और पेट फूड के प्रोडक्शन का एक ज़रूरी कंपोनेंट है। ये कंपनी फिश मील और फिश ऑयल इंडस्ट्री के रेवेन्यू में कुल बाजार की हिस्सेदारी का 45 से 50 परसेंट का योगदान देती है। फिश मील, ऑयल और पेस्ट के लिए कंपनी का उत्पादन क्षमता सालाना आधार पर अगर देखें तो 1.52 लाख मैट्रिक टन है। ये अपने आप में बहुत बड़ा नंबर है। सालाना अगर आप इसकी उत्पादन क्षमता देखें तो 1.52 लाख मिलियन टन है। और कंपनी भारत में छह प्लांट है कंपनी के। Mukka Proteins ने के प्रोडक्शन की भारत में तो अच्छी खपत है ही, साथ ही ये 15 से ज़्यादा देशों में फिश मील को एक्सपोर्ट भी करती है। अब ये समझ सकते हैं कि कंपनी एक तरीके से एक लीडर है अपनी पीयर्स कंपनियों के मुकाबले। Mukka Proteins फिश मील हो गया, फिश ऑयल और इससे जुड़े उत्पादों के घरेलू स्तर पर भी करीब 25 से 30 परसेंट बाजार में हिस्सेदारी रखती है। इस सेक्टर की एक ही लीडिंग कंपनी है। ग्लोबल मार्केट में भी कंपनी की जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, यानी कि नेशनल लेवल पे भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी काफ़ी डिमांड है इस कंपनी के प्रोडक्ट्स की। अब करना क्या है स्टॉक में, तो इसके लिए बिजनेस टुडे बाजार ने बात की मार्केट एक्सपर्ट राघवेंद्र सिंह जी से। उनका कहना है कि मुक्का प्रोटीन की बाजार में मोनोपोली है, इसका कंपटीशन आसपास की कोई भी कंपनी इसके आसपास नहीं टिक पाती है। ज़बरदस्त कंपटीशन दे रखा है इस कंपनी ने। उनका कहना है कि जिन निवेशकों के पास मुक्का प्रोटीन का IPO में नंबर आ गया है वो तो होल्ड करें, जिनका मतलब उनका साफ तौर पर कहना है जिनका नंबर आया IPO में नंबर लग गया है वो अभी इसको होल्ड करें और 10 से 15 प्रतिशत का स्टॉप लॉस लगा कर रखें। और साथ ही दो यहाँ पे दो सवालों के जवाब मिल गए कि भाई इसको करना क्या है, प्रॉफिट बुकिंग करनी है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर नहीं करनी है, आपको आपको होल्ड करके रखना है। और आगे के लिए उन्होंने कहा कि इसमें बहुत अच्छा व्यू दिख रहा है और आगे इसमें और ज़्यादा आगे स्टॉक बढ़ सकता है। अब यहाँ पर जो अगला सवाल है, तो अगला सवाल ये है कि क्या नए निवेशक इसमें एंट्री ले सकते हैं मौजूदा लेवल से? तो उनका कहना है कि जी हाँ, मौजूदा लेवल पर ये एंट्री ली जा सकती है, ये भाव बिल्कुल ठीक है और आने वाले दिनों में भी स्टॉक में दम दिख रहा है जो आगे भी बढ़ सकता है। अब इसके जवाब की तस्दीक भी आपको, अगर आप इसके फाइनेंशियल्स देख रहे हैं तो आपको मिल जाएगा इसका जवाब। 31 मार्च 2022 से 31 मार्च 2023 के दरमियान अगर आप देखें तो Mukka Proteins लिमिटेड का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, पैट जो है वो 84 परसेंट और रेवेन्यू जो है 52 परसेंट, यानी साढ़े साढ़े fifty two point five two percent है, यानी कि साढ़े बावन प्रतिशत रहा है यहाँ पे। अब आप खुद सोचिए, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है 84 परसेंट, रेवेन्यू 52 परसेंट के आसपास। पिछले तीन सालों में कंपनी का जो मार्जिन है वो भी लगातार बढ़ा है। फाइनेंशियल ईयर 2022 में एबिटा मार्जिन 5.27 परसेंट से बढ़कर साढ़े पाँच प्रतिशत से बढ़कर करीब सात प्रतिशत से ज़्यादा हो गया है। वहीं फाइनेंशियल ईयर 2023 में ये बढ़कर आठ प्रतिशत हो गया है और फाइनेंशियल ईयर 2024 की पहली छमाही के लिए कंपनी का जो एबिटा मार्जिन है वो 10 प्रतिशत रहा है। अब आप सोचिए किस तरीके से एबिटा में लगातार बढ़ोतरी हो रही है और अच्छी खासी बढ़ोतरी हो रही है। एनालिस्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2024 की सालाना अर्निंग के आधार पर इशू की कीमत सही लग रही है और इसमें उनका मानना है कि ये एक अच्छा आगे चल के अच्छा स्टॉक बन सकता है जो निवेशकों को अच्छा खासा मुनाफा कमा कर दे सकता है। तो Mukka Proteins के ऊपर हमने ये वीडियो करी, तीन सवाल थे कि भाई आपको अभी मौजूदा लेवल से क्या करना चाहिए, प्रॉफिट बुक करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, होल्ड रहना चाहिए और नए निवेशक क्या इसमें एंट्री ले सकते हैं। तो सारे सवालों के हमने आपको जवाब दिए। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बिजनेस टुडे बाजार के साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।